दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel study service online coaching academy में। तो मैं प्रवीण आज बात करूंगा हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम है 2022 का। इसके लिए हमारे पास मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आपके एमसीक्यू रहने वाले हैं जनरल साइंस से रिलेटेड। सभी को पता है कि आठ मार्क्स की आपको जो है वो साइंस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आठ ही मार्क्स का आपका जो वो मैथ्स से क्वेश्चन आते हैं। तो आज इस सीरीज़ में हम जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहली बार चैनल को जो है वो विजिट कर रहे हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले सभी जितने भी हमारी वीडियो रहेगी उनकी नोटिफिकेशन आप सभी तक जो है वो पहुंच सके। तो चलिए इस वीडियो को जो है वो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है, इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, ग्रहों की गति का नियम जो है वो किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी केपलर जो है वो इसमें बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। इसी तरह option number question number two है आपका, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर बी इसमें जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक। जेम्स चैडविक आपका यहाँ पे बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत हीटर की एलिमेंट जो है वो निम्न निम्नलिखित में से किस धातु का बना होता है? तो आप सभी का यहाँ पे करेक्ट आंसर होना चाहिए नाइक्रोम, तांबा, एल्यूमिनियम या फिर उपयुक्त में कोई नहीं। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए नाइक्रोम यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि परमाणु के नाभिक में होते हैं, तो जो आपके पास एटम होता है जिसके ये न्यूक्लियस होता है, इसके अंदर बोलता है कि कौन कौन सी चीज़ें जो है वो प्रेजेंट होती है। तो आप सभी को पता होना चाहिए इलेक्ट्रॉन जो है वो इसके अराउंड जो है वो बाहर साइड बाहरली साइड जो है वो क्या करते हैं, सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व करते हैं। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन सॉरी एक एटम के नाभिक में जो है वो प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व जो है वो कौन सा है? तो सभी को पता है कि आपके पास जो सिल्वर होता है वो बेस्ट कंडक्टर होता है किसका, हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिजली के बल्ब का फिलामेंट जो है वो किस तत्व से बना होता है? तो टंगस्टन यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इंद्रधनुष डैश के कारण होता है। तो आप सभी देखते होंगे जो रेनबो बनता है वो किसकी वजह से बनता है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, परावर्तन एवं अपवर्तन के कारण आकाश का नीला रंग जो वो प्रतीत होता है। तो सभी को पता है जो आकाश का नीला रंग प्रतीत होता है वो प्रकीर्णन के कारण होता है। इसी तरह समुंदर नीला प्रतीत होता है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये भी प्रकीर्णन के कारण ही जो है वो आपके पास नीला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास तीन रंग मूल रंग कौन से होते हैं। जो आपका प्राइमरी कलर होते हैं उसमें कौन कौन से कलर जो है वो पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें नीला, हरा और लाल जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कैमरे में किस प्रकार का लेंस जो है वो उपयोग में लाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है कि प्रकाश वर्ष जो है वो किसका यूनिट होता है। तो डिस्टेंस का ये यूनिट होता है। तो इसमें आपके पास ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, डिस्टेंस दूरी का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी। तो ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन, तो हमने अभी डिस्कस किया, जेम्स चैडविक ने जो है वो न्यूट्रॉन की खोज की थी। इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सौर ऊर्जा का एक स्रोत होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, नाभिकीय संलयन इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चूना पत्थर का जो है वो रासायनिक नाम क्या होता है। तो यहाँ पे आप इजीली जो है वो बता सकते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है वो चूना पत्थर का एक रासायनिक नेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है। तो हेमेटाइट एक आपके पास और भी आता है लोहे का। तो यहाँ से आप दो क्वेश्चन आपके बन गए, एक हेमेटाइट हो गया और दूसरा और हो गया, और खनिज यहाँ उन्होंने बोला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जब जंग लगती है तो लोहे का भार क्या होता है। तो सभी को पता है कि जब जंग लगती है तो लोहे का भार जो है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the chemical formula of plaster of Paris. आप सभी को पता है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस को जो पी ओ पी के नाम से जाना जाता है, और पी ओ पी आप सभी को पता है जब हमारे वॉन फ्रैक्चर वगैरह होता है वहाँ पे मेनली यूज़ हो जाता है, या फिर जो बच्चों के टॉयज़ वगैरह होते हैं उनको जो है वो क्या करने के लिए, उनको जो है वो टॉयज़ को जोड़ने के लिए भी हम प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो है वो यूज़ किया करते हैं और इसका जो फॉर्मूला होता है C A S O four होता है और हाफ वाटर मॉलिक्यूल होते हैं, हाफ मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर होते हैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने two C A S O four दिया है क्योंकि यहाँ से टू आपका कैंसिल हो जाएगा, तो उस केस में इसका जो फॉर्मूला बनेगा वो बन जाएगा two C A S O four और dot H two O. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास कि जंग लगने पर लोहे का भार क्या हो जाता है। तो जंग लगने पे आपके पास लोहे का भार जो है वो बढ़ जाता है, ये हमने अभी देखा। इसके बाद स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए जो है वो इसमें क्या मिलाया जाता है, तो स्टील को जब हम क्या करते हैं, कठोरता प्रदान करते हैं, तो इसमें हम क्रोमियम का जो है वो मिक्सिंग मिक्सिंग करते हैं। इसी तरह नीला थोथा जो है वो क्या होता है, तो नीला थोथा आपका होता है कॉपर सल्फेट। अगर आपसे पूछा जाए हरा थोथा क्या होता है तो उस टाइम आप फेरिक सल्फेट बोलेंगे। और अगर आपके पास वाइट थोथा आ जाएगा, वाइट विट्रॉल आ जाएगा, तो उस केस में आप बोलेंगे कि आपका जिंक सल्फेट को हम वाइट विट्रॉल के नाम से जो है वो जानते हैं। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि चांदी जो है वो आपके पास सबसे अच्छा जो है वो सुचालक होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है वो सर्वाधिक भारी है। तो यहाँ से इन चारों में जो आपका सीसा होता है वो सबसे भारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ताप पर एक लिक्विड फॉर्म में होता है, द्रव्य फॉर्म में होता है। तो मरकरी आपका पारा जो है वो आप सभी का यहाँ से करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है कि पानी में नमक मिलाने पर पानी का क्वथनांक और गलनांक क्या हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वथनांक और गलनांक क्रमशः बढ़ या फिर घट जाएंगे जब आप एन ए सी एल नमक मिला मिला देंगे पानी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आप मर्जक क्या है। तो यह आपके पास ये एक शोधन का अभिकर्ता है। इसी तरह नेक्स्ट देखिए, कार्बन डेटिंग निम्न की आयु को निर्धारण हेतु प्रयुक्त होता है, तो जीवाश्म इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन को जलाने पर क्या बनेगा। तो जब आप हाइड्रोजन को बर्न करेंगे तो आपके पास वाटर जो है वो मिलेगा। इसी तरह अम्ल वर्षा होती है तो कारखानों से हमें अम्लीय वर्षा जो है वो देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कठोर पदार्थ है। तो हीरा जो है वो आप सभी को पता है, डायमंड जो है वो सबसे कठोर पदार्थ होता है। नेक्स्ट देखिए, आपका फिटकरी का इस्तेमाल जो है वो किस रूप में किया जाता है। तो फिटकरी का जो यूज़ होता है जल शोधक के काम में जो है वो किया जाता है। तो जल शोधक के रूप में जो हम फिटकरी का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोहे को जंग, लोहे के जंग को रोकने के लिए उपयोग किया जाता है। तो जब आपके पास लोहे के ऊपर जंग लग जाता है तो हम उसके ऊपर जिंक का उपयोग करते हैं। इसी तरह समुद्र के पानी से कौन सी धातु जो है वो निकाली जाती है? तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए पोटेशियम जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, कार चालक की सुरक्षा के लिए प्रयोग में आने वाले वायु में जो आपके पास एयर बैग जिनको बोला जाता है उसके अंदर क्या होता है? तो सोडियम एंजाइड आपका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बायोडीजल बनाने के लिए किस वनस्पति का योग उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए गन्ना आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सिरके का रासायनिक नेम क्या होता है? तो आपका मैलिक एसिड आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, क्लोरोफॉर्म की खोज किसने की थी? तो वॉटसन आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रसोई गैस किनका मिश्रण होता है? तो रसोई गैस एक आपके पास ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है। विद्युत बल्ब का तंतु जो है वो बना होता है, अभी हमने पढ़ा टंगस्टन से। इंडेन गैस जो है वो मिक्सचर होता है ब्यूटेन और ऑक्सीजन का, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। रेफ्रिजरेटर के अंदर जो है वो कौन सी गैस भरी जाती है? तो क्लोरोफॉर्म आपका इसका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, कार बैटरी के अंदर जो है वो कौन सा एसिड पाया जाता है? तो सभी को पता है सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो कार बैटरी के अंदर पाया जाता है, H two S O four, option number C इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेनिसिलिन का आविष्कार जो है वो किसने किया था? तो option number B Louis Pasteur इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए, पृथ्वी की सतह के ऊपरी ओजोन की परत किसके द्वारा जो है वो बचाव करती है? तो गामा रेज इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस का एक इफेक्ट नहीं है? तो नाइट्रोजन इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अग्निशमक वस्त्र जो है वो किससे बनाए जाते हैं? तो एस एस्बेस्टॉस जो है वो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर में उपयोग आने वाली आईसी चिप्स जो है वो किसकी बनी होती है? तो सिलिकॉन इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया था, तो चांदी आपका यहाँ से करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, भोपाल गैस जो आपके पास वहाँ पे एक ट्रेजेडी हुई थी, वहाँ पे कौन सी गैस जो है वो फैली थी? तो आपका आंसर आ जाएगा methyl isocyanate, option number A. Next question देखिए, फॉर्मिक एसिड इनमें से बहुत किसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो चींटी के विष में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसी तरह सेप्टिक टैंक के अंदर जो है वो कौन सी गैस होती है? तो मीथेन आपका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए।
तो ये थे आपके पास आज के क्वेश्चन। तो thank you so much for watching. अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है और इसी तरह अगर आप और भी वीडियो अगर चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो हो वो आप तक पहुंच सके। तो साथ ही मैं आपको बता दूं कि Study Service एक ऑनलाइन कोचिंग एकेडमी है जिसमें हमारी जो है वो ऑफिशियल प्ले स्टोर ऐप भी है, जिस जहाँ पे आप हमारे जो है वो बहुत सारे हिमाचल के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के जो है वो कोर्सेज जो है वो चले होते हैं, जिसमें हमारा HPTET, जिसमें ऑल जो आपके सब्जेक्ट्स होते हैं, मेडिकल हो गया, नॉन मेडिकल हो गया, जिसमें टेट आर्ट्स हो गया, टेट JBT हो गया। कमीशन की बात करें तो कमीशन में हम TGT आर्ट्स और TGT JBT के कमीशन की कोचिंग भी हमारी अभी रनिंग में है। और हाल ही में मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली हमारा नया कोर्स जो है वो अपडेट हुआ है, बैच नंबर 6 HP आर्ट्स का जो है वो अभी स्टार्ट हुआ है। तो जितने भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है वो हमारे ऑफिशियल नंबर पे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर प्ले स्टोर से हमारी ऑफिशियल ऐप जो है वो डाउनलोड करके कोर्स को जो है वो परचेज़ कर सकते हैं। वहीं पे आपको सारी डिटेल के साथ डेमो क्लासेस भी अवेलेबल रहेंगी। और thank you so much for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।